हेलो एवरीवन, इस वीडियो में हम अपने continuous टेंस को कंटिन्यू करेंगे। हम voice पढ़ रहे थे और इसी क्रम में मे, मेरी पिछली दो वीडियोस को आप देख लीजिएगा सो that कि आपको बेसिक थोड़ा सा इसकी क्लैरिटी हो जाए कि हमने अभी पीछे क्या क्या पढ़ा है। आगे हम continuous टेंस के बारे में पढ़ेंगे। तो वॉइसेस में आगे continuous टेंस में क्या है, इसमें भी जैसा कि पहले हमने पढ़ा है कि प्रेजेंट है, पास्ट है, फ्यूचर है और modal है। इसमें भी हम चार, हमने हर एक टेंस का जो continuous वाला पार्ट है उसको उठाया है और उसको हम आज समझेंगे, ठीक है। अब इसको Active में आप थोड़ा सा देख लीजिए किस तरह से होता है कि सब्जेक्ट होता है पहले तो हमारे पास, ओके, सब्जेक्ट होगा कंपलसरी, मैंने आपको बताया था, ऑब्जेक्ट भी होना ज़रूरी है, ठीक है, और हमारे पास एक वर्ब होनी चाहिए, वर्ब की फर्स्ट फॉर्म, वर्ब की फर्स्ट फॉर्म, वर्ब की फर्स्ट फॉर्म, वर्ब की फर्स्ट फॉर्म। अब हमने पिछले इंडेफिनिट में देखा था कि पास्ट में वर्ब की सेकंड फॉर्म यूज़ होती है, बट यहाँ पर हमारे पास continuous में, past continuous में हमारे पास वर्ब की फर्स्ट फॉर्म ही यूज़ होती है, बस सबके साथ में I N G, I N G, I N G use होता है, जैसे कि प्ले, प्लेइंग, तो सब में प्लेइंग यूज़ होगा उस तरह से। और बी की फॉर्म जो है वो यूज़ होती हैं यहाँ पर, यहाँ पे ऑलरेडी बी की फॉर्म है, पिछले इंडेफिनिट टेंसों में बी की फॉर्म नहीं होती थी, हमें लगानी पड़ती थी, ठीक है, क्योंकि बी की फॉर्म के बिना हम passive नहीं बना सकते। तो इज़ एम आर यहाँ पर है, यहाँ पे वॉज वर है, पास्ट है तो फ्यूचर है तो शेल, शेल और विल है, और modal है तो modal के साथ में जैसे कि कैन, कुड, वुड, विल, इस तरह के टेंसेस होंगे, और modal के साथ में हम मे, माइट के साथ में हम बी लगाएंगे और वर्ब की फर्स्ट फॉर्म। तो ये स्ट्रक्चर है Active का रहेगा। Passive में क्या स्ट्रक्चर रहेगा कि हमारे पास जो ऑब्जेक्ट जो हमारे थे वो ऑब्जेक्ट आगे आ जाएंगे, जैसा कि हमें पता ही है, सब्जेक्ट हमारा पीछे चला जाएगा। हम वर्ब की थर्ड फॉर्म लगाते हैं और बाय भी लगाते हैं, ठीक है, क्लियर है। अब इसमें बी की फॉर्म है तो हम बी की फॉर्म को एज इट इज़ ही यूज़ करेंगे, यहाँ भी बी की फॉर्म है तो हम इधर भी बी की फॉर्म को एज इट इज़ ही यूज़ कर लेंगे वॉज वर। और पर आई एन जी को हम किस में चेंज करेंगे, बीइंग में चेंज कर देंगे। आई एन जी को हम किस में चेंज कर देंगे, बी बीइंग में चेंज कर देंगे, ठीक है, और वर्ब की थर्ड फॉर्म लगाएंगे। तो ये होता है Active से Passive में चेंज करने का तरीका। अब हमारे पास है future continuous और modal। तो future continuous चेंज नहीं होता। अब वो क्यों चेंज नहीं होता, इसका रीज़न मैं आपको पहले ही बता देती हूँ। अब आप देखिए कि यहाँ पे हमारे पास बी पहले से ही है, ठीक है, और हमने अभी देखा कि अगर हमने आई एन जी को एक क्लियर करके आपको दिखा देती हूँ मैं। देखिए यहाँ पर आई एन जी है तो इसको हमने बीइंग में चेंज करना है Passive में जाके, हमें पता है। अब यहाँ पर आई एन जी है और इसको Passive में चेंज करना है, लेकिन यहाँ तो पहले से ही बी है। अगर यहाँ पर बी है, ठीक है, तो हमें ये वाला बी भी यूज़ करना पड़ेगा, और आई एन जी है तो हमें ये बीइंग इसको बनाना पड़ेगा। तो क्या ये दोनों चीज़ें इकट्ठी पॉसिबल हैं? नहीं, इसीलिए हम इसको यहाँ पर future continuous को चेंज नहीं कर सकते, और modal को भी हम इसी तरह से पैसिव नहीं चेंज कर सकते। क्यों? क्योंकि यहाँ पर भी हमारे पास पहले से ही बी जो है वो मौजूद है और आईएनजी को हमने बीइंग बनाना है तो हम इसको यूज़ नहीं कर सकते, ठीक है। अब हम इसके अब हम इसके टेंसेस बनाते हैं। तो चलिए देखते हैं कि इसके हम टेंसेस को कैसे बनाएंगे। इसमें है टेंसेस को, सेंटेंस को जब हम चेंज करेंगे तो आप देखिए यहाँ पर क्या था हमारे पास, कॉन्टीन्यूस में हमारे पास था कि हमने आई जो है हमारा ये सब्जेक्ट है, एम जो है वहाँ पर लगा हुआ था, हमने पढ़ा था इज एम आर में से कुछ लगेगा तो कॉन्टीन्यूस में हमने वो लगा दिया। लेकिन आपको टेंसेस की नॉलेज होना वॉइस आने से पहले बहुत ज़रूरी है। अगर आपको टेंसेस की नॉलेज नहीं है तो आपको नहीं पता चल पाएगा कि ये टेंस जो है वो कॉन्टीन्यूस में फॉल करता है, ये टेंस जो है वो सिंपल में फॉल करता है, वो किस तरह का टेंस है ये आपको पता नहीं होगा तो आप उसको चेंज करने में आपको दिक्कत होगी। इसीलिए मेरी सजेशन ये है कि आप पहले टेंसेस को पढ़ें, देन आप वॉइस पे मूव करें, ओके। और राइटिंग था यानी कि हमारे पास वर्ब की फर्स्ट फॉर्म प्लस आईएनजी था और ऑब्जेक्ट था, ओके। यही स्ट्रक्चर था हमारे पास। यहाँ पर हमने क्या किया, ऑब्जेक्ट को आगे ले आए ऑब्जेक्ट, और हमने ऑब्जेक्ट जो है यहाँ पर जो हमने ये हेल्पिंग वर्ब लगाई है ये हमने सब्जेक्ट के हिसाब से लाई है। लेटर के साथ में एम तो आ नहीं सकता, ठीक है ना, तो हमने क्या लगाया इज़। तो आपको यहाँ पे क्या पता लगा कि जो हमारा वर्ब, हेल्पिंग वर्ब है वो हमेशा, या वर्ब है वो अकॉर्डिंग टू सब्जेक्ट चेंज हो रही है, ठीक है। और हमें पता था कि हमने आईएनजी को बीइंग में चेंज करना है और राइट को हमने रिटर्न में चेंज कर दिया, वर्ब की थर्ड फॉर्म, प्रेपोजिशन बाय लगाई और आई को हमने अकॉर्डिंग टू प्रोनाउन के सब्जेक्ट ऑब्जेक्ट के रूल के अकॉर्डिंग हमने उसको मी में चेंज कर दिया। नेक्स्ट है हमारे पास past continuous, यहाँ पर है हमारे पास। तो यहाँ पर क्या है, past continuous में हमने आई सब्जेक्ट है, वॉज हमारा आ, जो कॉन्टिन्यूस में वॉज वर आएगा, और रीडिंग एन इंटरेस्टिंग नॉवल। तो इसको आपको चेंज करने में बिल्कुल भी दिक्कत नहीं होनी चाहिए कि I was reading an interesting novel, तो यहाँ पे क्या आएगा, एन इंटरेस्टिंग नॉवल, ये जो हमारा ऑब्जेक्ट है पूरा का पूरा, इसको हम आगे ले आएंगे। और हमने यहाँ पे वॉज था तो हमने सब्जेक्ट के अकॉर्डिंग देखा कि एन इंटरेस्टिंग नॉवल एक ही है, नॉवेल सिंगुलर है तो वॉज लगाया हमने, और आईएनजी को हम बीइंग में चेंज करते हैं और रेड को हमने यहाँ पर थर्ड फॉर्म में चेंज किया। और क्योंकि इसकी थर्ड फॉर्म जैसे कि होता है वो चेंज नहीं होता, बोलने में उसकी चेंजेस होते हैं जिसको हम होमोनाइम्स और होमोफोन्स कहते हैं, इस तरह से चेंजेस होते हैं, बट आ, लिखने में वो सेम ही रहता है और प्रोनाउन लगाया और हमने यहाँ पर और चेंज कर दिया आई को मी में। इसी तरह से हमने पढ़ा था कि future continuous चेंज नहीं होता। क्यों चेंज नहीं होता? क्योंकि things can not future continuous does not change because two things can not change simultaneously. जैसे हमने पढ़ा था कि बी भी है और उसको बीइंग में भी चेंज करता है। अब बी की दो फॉर्म हम एक सेंटेंस में कैसे यूज़ कर सकते हैं? ओके, जिसी तरह, जिस तरह से एक मयान में दो तलवारें नहीं रह सकती, उसी तरह से हमारा जो है future continuous चेंज नहीं होगा। ओके, तो हम परफेक्ट टेंस के बारे में नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अगली वीडियो का वेट कीजिए और इसको रिवाइज़ कीजिए।